Hi everyone, I am Richa, you're watching Parcham and आज की class is all about Odisha map. Yes, political map of Odisha हम याद करेंगे Mnemonic Techniques की मदद से। जितने भी divisions और district हैं उन सभी की placing आप याद करेंगे map पे, और video के end में आप ये blank map मेरे साथ इस video में खुद fill करेंगे और check करेंगे कि एक story या कुछ छोटे-छोटे stories और visuals की मदद से क्या आप पूरा map याद कर पा रहे हैं देखते देखते सुनते सुनते। और लास्ट में जो स्कोर होगा आप डेफिनेटली मुझे लिख करके बताएंगे। एक क्वेश्चन हो सकता है आपके दिमाग में आ रहा हो कि मैम मैप क्यों याद करवाते हो आप, ये तो किसी एग्जाम में नहीं पूछा जाता। सो, जब कभी भी आप कोई चीज़ पढ़ते हैं, अगर उससे रिलेटेड डायग्राम या लोकेशन ऑन मैप आपको कभी दिख जाए, साइंस पढ़ रहे हो और डायग्राम दिख जाए, geography या कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं और किसी सिटी का मेंशन आ जाए, किसी जगह का मेंशन आ जाए और मैप पे अगर आपको वो जगह दिख जाए तो आपके लिए रिलेट करना, याद करना ईजी होता है। यस, लेकिन वो किताब, वो सामने मैप हर जगह आपके साथ नहीं घूम सकता। सो, अगर मैप दिमाग में है तो कुछ भी चीज़ याद करना, रिलेट करना, स्टोर करना और जब पूछा जाए तो बताना बहुत आसान हो जाता है। सिर्फ एक ही पर्पस है मैप्स याद करवाने का। जैसे कि एटलस आप प्रेफर करते हो, इसी तरह से मैप बुक में ना रेफर करने पड़े, दिमाग से रेफर हो जाए। सो हर चीज़ ईजी हो जाती है if you have ready map in your mind. Okay, so चलिए ऑन this note शुरू करेंगे आज की क्लास। देखेंगे कुछ फैक्ट्स ओडिशा से जुड़े हुए और उसके बाद याद करने की ओर बढ़ेंगे। So let us begin. Alright, तो सबसे पहले हम फैक्ट्स देख लेते हैं, फिर फटाफट से मूव करेंगे मैप की तरफ। How many divisions are there in Odisha? कितने टोटल डिवीजन या प्रमंडल हैं? तीन डिविजन्स हैं, north, central and south division. अभी मैप पे देखेंगे। टोटल थर्टी डिस्ट्रिक्ट या थर्टी जिले हैं। हिंदी में इनको जिले कहा जाता है और यहाँ इसको प्रमंडल। ओके, चलिए, largest and smallest district by area. Area wise कौन सी डिस्ट्रिक्ट लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट है, ये आपके लिए क्वेश्चन है। जल्दी से कमेंट करके आप मुझे बताएंगे which is the largest and smallest district by area. Area, all right. Now moving over to the borders. Odisha कितने स्टेट्स के साथ बॉर्डर शेयर करता है? फोर। वेरी गुड। ये आपको दिख रहा है इंडिया का मैप और ये रेड कलर में आपको दिख रहा है ओडिशा। ओके, ईस्टर्न कोस्ट पे लाई करता है और चार धाम में से एक जगन्नाथपुरी मंदिर यहाँ पे है। चलिए, कौन कौन से स्टेट्स हैं? सो, पहला वन, this is, zoom करें थोड़ा सा, चलिए let me zoom it a bit for you. So the four states with which it shares the boundary, Jhar Chhattisgarh, Jharkhand, West Bengal, Andhra Pradesh. ये चार स्टेट्स के साथ में बाउंड्री शेयर करता है और यहाँ आप बड़े मैप पे देख सकते हैं। And if you are preparing for state PSCs तो आपको अपने स्टेट, और अगर आप नियर बाय स्टेट में हैं अपार्ट फ्रॉम ओडिशा, अगर आप छत्तीसगढ़ के हैं, झारखंड के हैं, वेस्ट बंगाल के, आंध्र प्रदेश के हैं, तो कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स आपके स्टेट के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं आपको वो भी पता होना चाहिए। Anyways, so Chhattisgarh to the west, Jharkhand to the north, West Bengal to north east and Andhra Pradesh to south, ये चार स्टेट्स हैं। Moving over to The divisions. मैंने आपको बताया था there are three divisions in Odisha, तो ये आपको तीन कलर में डिमार्केट हो रखे हैं। जो भी आपको येलो के शेड्स दिख रहे हैं, this is the central division, this is the central division. Blue के जितने भी शेड्स हैं ये सारे नॉर्दर्न डिवीजन है, north division, and the pink and red are the south division. ठीक है, सिंपल। अभी इनको और जब हम याद करेंगे टेक्निक से तो वापस से डिमार्केट करेंगे। नाउ अब आते हैं मैप को समझने पे। नहीं, सीधे टेक्निक नहीं लगाएंगे। मैं हमेशा समझाती हूँ जब कभी भी मैप्स याद करना है, ऐसा नहीं है मैप खोला टेक्निक लगाना शुरू कर दिया, नो। टेक्निक तभी काम करती है जब आपने किसी चीज़ को ढंग से सुना हुआ है, जिसके बारे में थोड़ा देखा हुआ है। So very first step always always should be to read and to observe while reading. एक बार सारे डिस्ट्रिक्ट आपके पढ़े हुए होने चाहिए, इनके नाम कानों में गए हुए होने चाहिए, because आपको टेक्निक हिंट तक पहुंचा देगी पर नाम तभी आप बता पाओगे जब आपने वो डिस्ट्रिक्ट के बारे में सुना हुआ है, राइट right? जैसे मैंने अगर कटक के बारे में कभी सुना ही नहीं है तो मैं कट तक पहुंच जाऊं लेकिन कटक नहीं निकलेगा मुंह से, गॉट it? तो आपको एक बार मैप पढ़ना बहुत ज़रूरी है। सो, चलो without any delay let us start reading the map. हम शुरू कर लेते हैं सेंटर डिवीजन के साथ में, ये येलो वाला पोर्शन है ना, इंग्लिश में लिखा है, एक बार इंग्लिश में देखते हैं, हिंदी में भी हम मैप दिखाएंगे for all those students who are comfortable in that language. I do not know who will be comfortable with what language, इसलिए I have included both. चलिए, मयूरभंज, बालासोर, भद्रक, केंद्रपाड़ा, जगत सिंहपुर, पुरी। ओके, अब अंदर की लाइन पे आ जाइए, जाजपुर, कटक, खोरधा, नयागढ़। ओके, तो ये सारे हो जाते हैं टेन डिस्ट्रिक्ट्स सेंटर डिवीजन के। All right, moving to the north division. North division के बारे में आप पढ़ लेते हैं। Let me change the colour. सबसे पहले क्योंझार। अब केंदुझार या क्योंझार दोनों कहा जाता है, तो मैं दोनों बता देती हूँ। स्टिल अगर मेरा प्रोनाउंसिएशन ठीक नहीं है तो please let me know in the comment section, because I have never been to Keonjhar, तो एग्जैक्टली कैसे प्रोनाउंस करते हैं मुझे नहीं पता। It is only based on my knowledge so far जो मैं बता रही हूँ। क्योंझार, ढेंकनाल, then Angul, Deogarh, Sundargarh, Jharsuguda, Bargarh, यहाँ पे आ जाइए बलांगीर, सुबर्णपुर और ये रहा संबलपुर। ठीक है, तो कितने डिस्ट्रिक्ट हो गए? One two three four five six seven eight nine and ten. ये टेन डिस्ट्रिक्ट्स हो गए हमारे नॉर्थ डिवीजन के। Ten district central division, ten district north division. So far so good. Okay, moving over to the south division. जो भी आपको रेड में दिख रहा है ये साउथ डिवीजन है। कहाँ से रीड करना शुरू करें? यहाँ से करते हैं। चिलिका लेक है ये, पहचाना इसे, चिलिका लेक। और यहीं से शुरू करेंगे। गंजाम, गजपति, कंधमाल, कालाहांडी, नबरंगपुर, नुआपाड़ा या नौपाड़ा, वैसे नुआपाड़ा बोलते हैं, रायगड़ा, कोरापुट, मलकानगिरी, ये हो गए हमारे। और ये बौद्ध, बौद्ध। सो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 एंड 10, 10 ही बचे थे। सो ये 10 हो जाते हैं साउथ डिवीजन के districts, very equally distributed, 10 10 10 each. चलिए ठीक है, अब जल्दी से हम हिंदी के मैप को पढ़ लेते हैं और फिर हम टेक्निक की तरफ मूव करेंगे। इन स्टूडेंट्स के लिए है who are probably more comfortable in Hindi. So, uh, यहाँ हम डिमार्केशन कर लेते हैं। Just look at the way I am demarcating, तो आपको आइडिया लग जाएगा। This is the central division, ठीक है। मयूरभंज, बालासोर, जो जो सही है मैं वही बोल रही हूँ, गलत लिखा हुआ हो सकता है कई जगह। भद्रक, केंद्रपाड़ा, जगत सिंहपुर, पुरी, जाजपुर, कटक, खोरधा, नयागढ़, ठीक है। सेंट्रल डिवीजन खत्म होता है। अब हम चलते हैं नॉर्थ डिवीजन की तरफ। ओके, सो केंदुझाड़ या क्योंझाड़, ढेंकनाल, अंगुल, संबलपुर, देवगढ़, सुंदरगढ़, झारसुगड़ा, बारगढ़, बलांगीर, सुबर्णपुर। ओके, और फिर नीचे साउथ डिवीजन की तरफ चलिए, गंजाम, गजपति, कंधमाल, कालाहांडी, नवरंगपुर, नौपाड़ा या नुआपाड़ा, कोरापुट, रायगढ़ एंड मलकानगिरी, ठीक है। और जैसा कि पिछली बार भी छूट गया था, बौद्ध है ना, या बोदा, बौद्ध बोलते हैं वैसे। तो ये सारे हो गए डिस्ट्रिक्ट 30, हमने रीड कर लिए हैं और हमने, अ, डिविजन्स देख लिए हैं, इंग्लिश हिंदी दोनों में रीडिंग कर लिए। अब बात आती है मेमोराइज करने की। अब याद करने से पहले थोड़ा ध्यान से स्ट्रक्चर को देखिए ओडिशा के मैप को। क्या ये आपको किसी, अ, मिलते जुलते फिगर जैसा दिख रहा है? बहुत सीरियस होकर के और बहुत लॉजिक से मत पढ़िएगा। आज की क्लास बहुत फ्री माइंड से बैठने की है, क्रिएटिव विजुअलाइजेशन की, यानी कि अपने दिमाग में थोड़े क्रिएटिव चित्र बनाने हैं, बस इसी चीज़ की आज की क्लास है और आपका जो भी आप याद करो वो याद हो जाएगा। तो ध्यान, ध्यान से देखिए, जैसे हम बचपन में कभी देखते थे ना, बादलों में अलग अलग फिगर्स दिखते थे, क्या इसमें कुछ दिख रहा है आपको? क्या कोई बर्ड जैसी दिख रही है? इमेजिन करो, ये उसकी चोंच है, ये इसके पंख हो गए ब्लू कलर के, ये इसकी टेल जा रही है, हाँ दिख रही है किसी बर्ड जैसी। और अगर मैं बोलूँ ये बर्ड मोरनी हो सकती है, तो क्या हम रिलेट कर सकते हैं? ये मोरनी का थोड़ा नेक हो गया, वैसे बुलबुल जैसी भी दिख सकती है, किसी भी बर्ड जैसी, रॉबिन जैसी भी दिख सकती है, पर क्योंकि एक डिस्ट्रिक्ट है मयूरभंज, इसलिए हमने मयूर की बीवी, मयूर की बीवी यानी मोरनी ले ली है। सो, आप इमेजिन कर लीजिए बस इसको मोरनी जैसा है, किसी बर्ड जैसा कर सकते हैं। वेरी गुड। चलिए, तो आज की जो कहानी होने वाली है वो इसी से शुरू होने वाली है, ठीक है। और तीन डिविजन्स भी बनाना आप थोड़ा सा सीख सकते हैं, इस कहानी के बाद मैं आपको सिखा दूंगी कैसे तीन डिवीजन डिमार्केट करने हैं, है ना। तो स्टार्टिंग करेंगे हम सेंट्रल, बिल्कुल मैंने जूम कर दिया so that you are able to see. Centre division से हम स्टार्ट करेंगे क्योंकि मयूर वहीं से शुरू होता है, है ना। तो मयूरभंज, बालासोर, भद्रक, केंद्रपाड़ा, जगत सिंहपुर, पुरी, जाजपुर, कटक, खोरदा और नयागढ़, है ना, ये सब आते हैं सेंटर डिवीजन में, हमने पढ़े थे। अब इनकी एक स्टोरी सुनिएगा कि मयूर की बीबी है, बीबी यानी मोरनी हो गई, मयूरी हो गई, मयूर की बीबी है और अगर आप उसको बाला सॉन्ग सुना दो, बाला वाला सॉन्ग पता है, बाला ओ बाला ओ बाला, एग्जैक्टली, अगर आप उसे बाला सॉन्ग सुना दो तो वो बहुत ही ज़्यादा भड़क जाती है, है ना। आप रिलेट भी करते जा सकते हो, लेकिन अभी मत देखो तो बेटर है, है ना, मेरी सिर्फ बात सुन लीजिए। मयूर की बीवी है तो आप मोरनी की पिक्चर बना लो, मयूर की बीवी, अगर आप उसको बाला सॉन्ग सुना दो वो भड़क जाती है, और इतना भड़कती है कि उसका पारा वापस केंद्र में लाने के लिए, पारा केंद्र में लाना मतलब उसका टेम्पर कंट्रोल करने के लिए, उसका पारा केंद्र में लाने के लिए जगत पूरी की पूरी जुट जाए ना, तब जाके उसका पारा केंद्र में आता है। जगत पूरी जुट जाए मतलब everybody is working towards it. Okay, so Mayur की बीवी बाला सॉन्ग सुनते ही भड़क जाती है और आ, केंद्र में लाना है अगर उसका पारा वापस, तो जगत पूरी जगत को मेहनत करनी पड़ती है। यहाँ तक की बात समझ में आ गई? ओके, अब यहाँ से सीधी सीधी एक स्टोरी से हमें बिल्कुल जो आउटर बॉर्डर था ओडिशा के ईस्ट साइड का वो हमें याद होता है। मयूर की बीबी, बीबी यानी वाइफ, बीवी बोलते हैं वैसे तो हमने बीबी कर लिया, मयूर की बीबी। अब ये बीबी क्या है आप कंफ्यूज हो सकते हो, तो मयूर की बीवी को बाला सॉन्ग सुनते ही वो भड़क जाती है। सो मयूर भंज, बालासोर, भद्रक, भड़क भद्रक। ओके, अब उसका पारा केंद्र में लाने के लिए पूरे जगत को मेहनत करनी पड़ती है। तो केंद्र में पारा तो केंद्र पारा, जगत पूरी लग जाती है तब जाके वो नॉर्मल होती है, तो जगत सिंहपुर और पुरी, है ना। और पुरी तो आप सीधे भी याद रख सकते हैं, ये चिलिका लेक है, चिलिका लेक के जस्ट पास में पुरी है। कुछ चीज़ें हम सीधे भी कॉमन सेंस से, हमारी अभी तक की नॉलेज से भी याद रख सकते हैं, हर चीज़ स्टोरी बेस्ड होनी ज़रूरी नहीं है। इसमें से अगर आप किसी डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं तो आप उसकी लोकेशन वैसे समझ सकते हैं, आप कुछ पहले से जानते हैं तो वैसे समझ लीजिए। जैसे चिलिका लेक है, उसके आसपास की सारी डिस्ट्रिक्ट आपको याद होनी चाहिए। पुरी, कोरधा, खोरदा है जहाँ पे भुवनेश्वर भी पड़ता है, कैपिटल है ना, city of, capital of Odisha, Khordha, और ये गंजाम। तो ये तीनों डिस्ट्रिक्ट हैं जो कि चिलिका लेक के आसपास पड़ती हैं, आपको पता होनी चाहिए, राइट। तो ये वाली बेल्ट अभी हमने याद कर ली। अब हम आते हैं अंदर वाली बेल्ट पे, ये जाजपुर, कटक, खोरदा और नयागढ़। अब भाई बार बार आ, कोई बाला सॉन्ग बजा दे रहा है, बार बार आ, मयूर की बीवी भड़क जा रही है, तो हमने सोचा हम पता लगाते हैं सॉन्ग बज कहाँ रहा है, है ना, भड़क क्यों भड़का रहे हैं बार बार। तो भड़क के बिल्कुल पास देखो, भड़क यानी भद्रक के पास, तो ये देखिए भद्रक के पास अगर आप देखेंगे तो ये आता है जाजपुर। क्या आता है? जाजपुर। तो हमने देखा ये जो सॉन्ग है जिससे मयूर की बीवी भड़क रही है वो एक जहाज से आ रहा है। कहाँ से आ रहा है? जहाज, यानी शिप से आ रहा है, जहाज से आ रहा है। फिर हमने देखा अरे इस जहाज पे तो कोई नहीं है, तो पुराना सा जहाज है, चलो इसको कट करते हैं। तो आपने उस जहाज को कट किया, कट किया तो भी कुछ नहीं दिखा। फिर आपने खोदा, फिर आपने खोदा, स्टोरी चला लीजिए बस दिमाग में, कुछ नहीं करना है। पहले आपने जहाज़ को कट किया, फिर आपने उसको खोदा, और जैसे ही आपने खोदा आपने देखा अरे यहाँ तो पूरा नया गढ़ बना हुआ है, बहुत सारे लोग रह रहे हैं इसके अंदर, आप कहाँ से आ गए? ठीक है, और वो लोग बजा रहे थे बाला बाला, और वो पार्टी में यही बजाते थे, ये प्रॉब्लम चल रही थी। ठीक है, तो भड़कने वाला जो सॉन्ग था वो एक जहाज़ से आ रहा था। जहाज़ को जब हमने कट किया, अच्छा अब कटक को अलग से भी पहचानना, कटक को आपको अलग से पहचानना आना चाहिए, because इसके आसपास ये देखो इलोंगेटेड सा एक स्ट्रक्चर आपको दिखेगा। आप थोड़ा सा क्रिएटिवली देखो तो इसको आप मशीन गन जैसा इमेजिन कर सकते हो, या ये ऑक्टोपस का हेड है और ये उसके आर्म्स निकले हुए हैं, ऐसे भी इमेजिन कर सकते हो। कटक पहचान लीजिए, ठीक है। सो ये पुरी है, पुरी के ऊपर ये जो भी एक लंबा सा डिस्ट्रिक्ट का शेप आपको दिख रहा है, this is Cuttack. और कटक से आपको उसके ऊपर नीचे आगे पीछे वाले डिस्ट्रिक्ट याद रह जाएंगे। हमने कट किया था, किसको किया था? जहाज को किया था। कट करने के बाद फिर हमने खोदा था, तो खोरदा आप समझ जाओगे, और खोदने के बाद हमें नया गढ़ मिला था, तो नया गढ़ आप पहचान जाओगे, है ना। तो आपको दो तीन लोकेशन यहाँ पे ऐसी मिल गई जो आपको हेल्प करेंगी आइडेंटिफिकेशन में। ये देखिए, एक तो चिलिका लेक है, उसके पास पुरी आ जाता है, खोरदा आ जाता है और नीचे गंजाम आ जाता है। दूसरा, आप कटक अगर पहचान जाओगे, कटक के ऊपर जाजपुर आता है, क्योंकि हमने कट जहाज को किया था, कट करने के बाद खोदा था तो खोरदा आ गया, खोरदा आते ही आप नयागढ़ पहचान जाओगे, ठीक है। और जाजपुर पहचानते ही आप यहाँ भी जा सकते हो, जहाज से ही तो भड़क रही थी वो, क्योंकि जहाज पे गाने चल रहे थे, तो भद्रक आ गया, भद्रक से आप बालासोर और केंद्रपाड़ा तक पहुंच सकते हो। तो ज़रूरी नहीं आप कहानी से ही इधर उधर जाओ, आप शेप्स देख करके भी आसपास पहुंच सकते हो, ठीक है। तो I hope centre division clear हो गया होगा। मयूर की बीबी बाला, अब बीबी में ही ये एक बी है बालासोर का और एक है भद्रक का। केंद्र में उसका पारा लाने के लिए जगत पूरी चुट जाती है। फिर हमने देखा कि ये बज कहाँ रहा है, तो जाजपुर में जहाज में हमने कट किया, फिर खोदा और नयागढ़ मिला। ठीक है साहब, यहाँ तक नो प्रॉब्लम। अब हम चलते हैं नॉर्थ डिवीजन की तरफ। ज़्यादा जूम हो गया, ओके चलिए। अब देखिए, अब सवाल ये है कि ये जहाज़ कहाँ से आया भाई? जहाज़ तो काम ही नहीं कर रहा, ऊपर कोई रह ही नहीं रहा, तो ये पुराना सा जहाज़ यहाँ कर क्या रहा है, है ना। तो अब ये जितने भी ब्लू ब्लू एरियाज हैं ये हमें याद करने हैं because ये है हमारा नॉर्थ डिवीजन और इसके दस डिस्ट्रिक्ट हमें याद करने हैं। एक कहानी में हम इसको पिरोएंगे। तो अब कहानी आप चाहें तो जहाज से भी चालू कर सकते हैं, ठीक है, और कहानी चाहें तो क्यों झाड़ से भी चालू कर सकते हैं, क्योंकि ये मयूर की बीवी है। मयूर की बीवी, चलो मैं बाहर बाहर से सिखा देती हूँ पहले, हाँ नहीं पहले हम अंदर से करेंगे because अभी अभी जहाज़ की बात हुई है। तो ये जहाज़ था, अब हम बोल रहे हैं जहाज़ आया कहाँ से, नए लोग, नया गढ़ वगैरह सब मिल गया, लेकिन ये जहाज़ आया कहाँ से? तो पता चला भाई ये जहाज़ एक कैनाल से आया है। कहाँ से आया है? एक कैनाल। कैनाल समझते हैं नहर, जो पानियों को जोड़ने के लिए लैंड में जब हम आ, कुछ आ, कट कर देते हैं so that water can move, canal. तो कैनाल में से जहाज़ आया, कैनाल में ये जहाज़ फंस गया और इसलिए यहाँ अटका हुआ है। फंसा क्यों? क्योंकि वो कैनाल एकदम उंगली भर जैसा था, बड़ा था ही नहीं, अंगुल जैसा, उंगली जैसा चौड़ा था बस, इसलिए वो जहाज़ फंस गया। अच्छा, जो भी जहाज़ उसमें से निकलता उस कैनाल में से, उंगली भर कनाल में से, सब देवता को याद करते करते और आ, संभल संभल के निकलते कि भाई हम फंस नहीं जाएं, फंस नहीं जाएं, तो संभलते हुए धीरे धीरे चलाते हुए और देव को याद करते करते निकलते थे। ये जहाज़ फिर भी फंस गया और फंस गया तो इसके लोग यहीं रहने लग गए, यहीं खाने पीने लग गए, ठीक है। तो एक बहुत एब्सर्ड वियर्ड सी स्टोरी है, लेकिन सीन दिख सकता है। अगर इस स्टोरी का सीन दिख गया तो स्टोरी याद हो गई। हमने बोला ये मयूर की बीवी थी, भड़क रही थी, अच्छा ये जहाज़ की वजह से, जहाज़ कहाँ से आया? जहाज़ आया एक कैनाल में से। कैनाल था बहुत उंगली जैसा, ठीक है, और उसमें से जो भी कोई निकलता था तो वो देव को याद करते करते और संभल संभल के निकलता था। बस इतना सा ध्यान रखना है और आपको ये काफ़ी सारे डिस्ट्रिक्ट याद हो जाते हैं। चलिए आइए, तो हम थे जाजपुर पे। जाजपुर की लोकेशन तो पता है, कटक के बिल्कुल ऊपर। अब जाजपुर के इधर चलो, जहाज कहाँ से आया? कैनाल से, ढेंकनाल, ढेंकनाल, ठीक है, ये कैनाल से। कैनाल कैसा है? अंगुली जैसा लंबा। तो ये देखो इसका शेप भी देखो, ये लंबा इस तरह से, जैसे आपने उंगली या अंगूठा ऐसा लगा दिया हो, ठीक है, तो अंगुल जैसा बिल्कुल पतला सा कैनाल था। अच्छा साहब, अब इसमें से, इन दोनों में से कहीं से भी आप पहले जा सकते हो। इसमें से जो भी जाता देव को याद करते करते और संभल संभल कर जाता था, ठीक है, देव को याद करते करते और संभल संभल के जाता था, फिर भी अटक गया। तो बस इतनी सी कहानी से आपको ये वन टू थ्री और फोर तो याद हो जाते हैं, ठीक है। चलते हैं आगे की कहानी पे। ओके साहब, अब दूसरी कहानी जो है वो क्यों झाड़ से स्टार्ट होती है। ये जो मयूर है, मयूर की बीबी है, ये अपने पंख झाड़ रही थी। मोर भी पंख गिराता है ना, ये जान के झाड़ रही थी। तो हमने पूछा भाई क्यों झाड़ रहे हो, क्यों झाड़ रहे हो आप, आपके सुंदर सुंदर पंख और खराब हो जाएंगे, क्यों झाड़ रहे हो? तो इसने बोला झाड़ने में ना सुख मिल रहा है, क्योंकि बाहर बाहर के पंख हैं, है ना, और ये वैसे ही भाई गंदे हो गए हैं, रफ हो गए हैं, तो ये बाहर बाहर के पंख हैं, इसलिए मैं इनको झाड़ रही हूँ। और वैसे भी बहुत गिर रहे हैं, रफ भी हो गए हैं और गिर भी बहुत रहे हैं, जैसे अपने बाल गिरते हैं ना, ऐसे इन्होंने बोला कि गिर भी बहुत रहे हैं ये, तो बेटर एक एक गिरे तो मैं सारे झाड़ देती हूँ, और फिर जब ये झाड़ दूंगी ना तो अंदर से एकदम सुंदर सुंदर सोने जैसे, स्वर्ण जैसे पंख आएंगे।
गॉट इट? इतना सीन समझ में आ गया? जो मयूर की बीवी वो बैठे बैठे पंख झाड़ रही है, आपने पूछा क्यों झाड़ रहे हो, इतने सुंदर पंख के खराब हो जाएंगे। उसने बोला झाड़ने में बहुत सुख मिल रहा है, वैसे भी बाहर बाहर के पंख झाड़ रही हूँ मैं, अंदर के नहीं, अंदर के तो सॉफ्ट होते हैं, बाहर के झाड़ रही हूँ और ये वैसे भी गिर रहे हैं और इनको झाड़ दूंगी तो स्वर्ण पंख आएंगे, सुंदर सुंदर स्वर्ण जैसे पंख आएंगे। ओके आ जाओ। तो कौन झाड़ रहा था पंख? मयूर की बीवी ना, तो मयूरभंज के पास में आ जाता है क्यों झाड़, क्यों झाड़, क्यों झाड़ रहे हो? तो भाई ये सुंदर सुंदर पंख क्यों झाड़ रहे हो? सबसे ऊपर इधर देखो नॉर्थ डिवीजन में सुंदरगढ़, ठीक है। फिर उसने बोला झाड़ने में सुख मिल रहा है, झार सुगुदा, झार सुगुदा, ये झार और ये वाला झाड़, सॉरी ये झाड़, इधर भी झाड़ था पर ये क्यों झाड़ है और ये झाड़ सुगुदा है, थोड़ा सा ध्यान रख लेंगे तो याद रह जाएगा। तो क्यों झाड़ रहे हो सुंदर सुंदर पंख? तो उन्होंने मयूर की बीवी ने क्या बोला, झाड़ने में सुख मिल रहा है, बाहर बाहर के झाड़ रही हूँ, अंदर के सॉफ्ट पंख नहीं, बाहर बाहर के तो बारगढ़, बारगढ़। और ये वैसे भी क्या हो रहे हैं, गिर रहे हैं, बलांगीर। इसके बाद नीचे आ जाओ, बलांगीर, बिल्कुल सीक्वेंस में चल रहे हैं अपन, ये ऐसे और फिर बीच में आ जाएंगे, ठीक है। तो क्यों झाड़ रहे हो सुंदर पंख? झाड़ने में सुख मिल रहा है, बाहर के झाड़ रही हूँ, वैसे ही गिर रहे हैं तो बलांगीर। और फिर स्वर्ण जैसे पंख आएंगे, सुबर्णपुर, सुबर्णपुर। अब अगर आप कभी रैंडमली देखना चाहो, स्टोरी से नहीं जाना चाहो, तो आपको सिर्फ एक डिस्ट्रिक्ट याद रखना है जो अभी अगले डिवीजन का है, पर यहीं देख लो, यह है बौद्ध। कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? बौद्ध। छोटा करके मैप पे देखो, ये रहा बिल्कुल सेंटर में, जैसे वो मोगली फेंकता था ना डिस्क जैसा, है ना, थोड़ा इसी शेप का है ये बौद्ध, ठीक है। इसको अगर आप ध्यान रखोगे तो बौद्ध से भगवान बुद्ध याद रखोगे तो उनके आसपास के डिस्ट्रिक्ट आप याद रख सकते हो, मैं बाद में याद कराऊंगी, लेकिन ध्यान रखिएगा ये बौद्ध यहाँ पर है। इसके पास में अंगुल, चलो मैं बता देती हूँ। बौद्ध भगवान बुद्ध, उन्होंने अंगुलीमाल डाकू को भी नॉर्मल किया था, है ना, तो अंगुल है एक तो इनके पास। सुवर्णपुर, अगर आप बुद्ध भगवान की शिक्षा मानने लग जाते हो तो अंदर से आप सोने जैसे निखरने लग जाते हो। और बलांगीर, आपकी बला छटने, बला समझते हो, है ना, तो अब आप जीवन में गिरोगे नहीं, अब आप उठोगे ही उठोगे, बला मतलब गिर ले लो, अब आप उठोगे ही उठोगे, गिरोगे नहीं। तो बौद्ध के आसपास से आप ये तीन डिस्ट्रिक्ट पकड़ सकते हो। तो बलांगीर और सुबर्णपुर आपको सीधे भी मार्क करने को मिले तो आप मार्क कर सकते हो, मिले इन द सेंस अगर आपको करना हो तो, ठीक है। तो अब फटाफट से क्विक रिविजन ले लेते हैं नॉर्थ डिवीजन का। मैं साथ साथ में दो तीन चीज़ें इसलिए बताती जा रही हूँ बिकॉज निमोनिक्स में कोई एक सेट रूल नहीं होता है, आप जिस तरह से चाहें याद कर सकते हैं, ठीक है। तो क्यों झाड़ रहे हो सुंदर पंख? झाड़ने में सुख मिलता है, बाहर बाहर के झाड़ रहे हो, वैसे ही गिर रहे थे और फिर स्वर्ण जैसे आएंगे। एक तो ये किया हमने, एक किया ये जहाज कहाँ से आया? कैनाल से आया। कैनाल अंगुल जैसा था और उसमें से संभल संभल के जाते थे, देवता का नाम लेते लेते जाते थे, ठीक है जी, ओके। अब हम आ जाते हैं सदर्न डिवीजन पे। ये रहा साउथ डिवीजन, आई होप आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा ब्राइटनेस बढ़ा देते हैं। चलिए, सो, अब साउथ डिवीजन की जो कहानी है ना वो स्टार्ट होगी चिलिका लेक से, और बहुत मज़ेदार कहानी है। कहाँ से शुरू करेंगे? चिलिका लेक। ये है Chilika lake, brackish water lake है ना, जो खारा और मीठा पानी दोनों मिक्स होता है। तो अब चिलिका लेक एक तो ये होता है, एक होता है चिल्का। चिल्का यानी रिफ्लेक्शन। कभी कांच और धूप ऐसे रिफ्लेक्शन ट्राई किया है? एंगल ऐसा सेट करो कि कांच पे धूप आ रही हो और वो रिफ्लेक्शन किसी की आंखों पे पड़ता है तो चिल्का पड़ता है, है ना। तो ऐसा ही चिल्का किसी गंजे की सिर से भी आता है। अगर एकदम तेल मालिश किया हुआ है गंजा व्यक्ति और चिल्का मारता है, सुना है कभी? It it reflects, it shines. हाँ, सो यहीं से हम शुरू करेंगे। एक गंजा व्यक्ति है, हम कोई मजाक नहीं बना रहे हैं, जैसे मैं भी धीरे धीरे गंजी हो रही हूँ, गंजा होना कोई बुरी बात नहीं है, लोग फैशन स्टेटमेंट के लिए भी गंजे होते हैं, ठीक है। So do not take it as a body shaming, मैं नॉर्मली आपको याद करवा रही हूँ। तो एक गंजा व्यक्ति है, वो गज पे बैठा हुआ है। इमेजिन करो, गज यानी हाथी। एक गंजा व्यक्ति गज पे बैठा है, ओके, और उसने क्या पहना हुआ है? कंदमूल समझते हैं? कंदमूल जो होते हैं, कंदमूल की माल, कंदमाल बोलो या माला पहनी हुई है समझ लो, चलो माला पहनी हुई है, ठीक है। गंजा व्यक्ति गज पे बैठा है, माला पहनी हुई है, और हाथ में क्या लिया हुआ है? हाथ के अंदर इन्होंने ले रखा है, आ, आप वो समझते हैं, I don't know, हांडी समझते हो नहीं समझते हो? हांडी इज काइंड ऑफ चौड़े मुंह का ना एक ऐसा मटका, मटका तो नहीं बोलेंगे, handi is a little flattened एक बोल होता है, है ना, जिसमें मुंह होता है, handi it is called. So मट pot is like round and handi is like a little flattened handi. तो उस व्यक्ति ने, गंजा व्यक्ति है, गज पे बैठा है, माला पहनी हुई है, हांडी ली हुई है, और अब वो जा रहा है। और आ, उसका उसका चैलेंज है ये कि उसको गज पे बैठे बैठे हांडी में जो पानी है ना वो गिराना नहीं है, बैलेंस करना है। और आसपास से लोग उसको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए नव रंग फेंक रहे हैं, नौ तरह के रंग फेंके जा रहे हैं, फेंके जा रहे हैं, और वो बैलेंस करने की कोशिश कर रहा है। और वो ये भी कोशिश कर रहा है, ओवर स्मार्ट है ना, बहुत ज़्यादा ही कोशिश कर रहा है, वो ये भी कोशिश कर रहा है कि रंग मेरे ऊपर नहीं गिरे, मैं एकदम कोरा निकल जाऊँ, एकदम कोरा निकल जाऊँ। तो बच रहा है ऐसे ऐसे ऐसे, और इस चक्कर में, इतना बचने और संभालने के चक्कर में क्या होता है, मकान पे जाके गिर जाता है, हाथी पे से गिरता है और किसी मकान पे जाके गिर जाता है। मकान इज हाउस, राइट। एक बार फिर से विजुअलाइज कर लो कि एक गंजा व्यक्ति है, गज पे बैठा है, माला पहना हुआ है, हाथ में हांडी ली हुई है, हांडी बैलेंस कर रहा है। अच्छा, किसी ने राय भी दी कि हांडी मत लो, हांडी में से पानी जल्दी बाहर आता है, एक काम करो घड़ा ले लो, घड़ा पॉट, घड़ा ले लो, पर नहीं माना, बोले नहीं मैं तो हांडी लूंगा। अब हांडी लेके जा रहा है और आसपास से लोग नव तरह के, नौ तरह के रंग फेंक रहे हैं, उससे भी कोरा निकलना चाह रहे हैं, उस चक्कर में मकान पे जाके गिर गया। ठीक है, बस हो गए आपको सारे डिस्ट्रिक्ट याद एक सीन देखने से। तो चिल्का, चिल्का लेक के पास में गंजाम है, हम्म, गंजे से गंजाम। गंजा व्यक्ति गज पे बैठा है, गजपति, गजपति डिस्ट्रिक्ट हो गया। अब ऊपर चलो, उसने माला पहनी हुई है, कंदमाल है ना, कंदमाल, कंदमाल, ओके, कंदमाल हो गया। और उसने क्या ली हुई है, हांडी, काली हांडी भी चाहो तो बोल सकते हो, नहीं तो हांडी ले सकते हो, काली हांडी ले लो। तो काल कला कालहांडी तक पहुंच जाओगे, ठीक है। कालाहांडी ये हो गया। उसके बाद अब जब वो जा रहा है तो किसी ने उसको राय दी थी कि भाई हांडी मत लो, आप घड़ा ले सकते हो, घड़ा ले सकते हो। तो राय गड़ा, राय दी थी कि घड़ा ले लो, देखो हांडी के बिल्कुल पास में, काला हांडी के बिल्कुल पास में, पर नहीं मानी और आगे लोग उस पर नवरंग फेंक रहे हैं, तो नवरंगपुर, नव नव नवरंग इज नाइन कलर्स, नवरंगपुर। और वो कोरा निकलना चाह रहा है इसमें से, तो कोरापुट, कोरापुट। और लास्ट में क्या होता है, मकान पे जाके गिर जाता है, तो मलकानगिरी, मलकानगिरी। ये सब पढ़ लिए, अच्छे से दिख गया। एक क्विक रिवीजन दे दूं। देखो चिलिका के पास में गंजाम, गंजा व्यक्ति गज पे बैठा है, गजपति, कंधमाल पहनी हुई है, कंधे पे माला पहनी हुई है, ऐसे भी कर सकते हो, कंधमाल हो गया। काली हांडी ले रखी है, काला हांडी, किसी ने राय दी घड़ा ले लो, रायगढ़ा, फिर भी नहीं मानी, आगे बढ़ा तो नवरंग फेंके एक लोगों ने, नवरंगपुर। वो कोरा निकलना चाह रहा है, कोरापुट, और इस चक्कर में मकान पे गिर गया मलकानगिरी। एक डिस्ट्रिक्ट रह गई है नुआपाड़ा, ये बिल्कुल बलांगीर के पास में है। तो देखो नवरंग और नव के ऊपर ही नौ से नुआपाड़ा, नौ नौ नौ, नवरंग नुआपाड़ा या नौपाड़ा जो बोलते हैं, ठीक है। तो नौ नौ साथ में आ जाएंगे। और इसके साथ में हमारे सारे डिस्ट्रिक्ट खत्म नहीं होते हैं, एक और डिस्ट्रिक्ट बचता है बौद्ध। कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? बौद्ध डिस्ट्रिक्ट है, और वो मैंने आपको अलग से बता दिया। ये देखिए डिस्क जैसा शेप है बौद्ध। और अब आप बौद्ध से देखोगे तो जो बुद्ध थे, गौतम बुद्ध जो थे, उनसे आप याद कर सकते हो, उन्होंने अंगुलीमाल का हृदय परिवर्तन किया, तो अंगुल यहीं आ जाएगा, और वो आपके दिल को सोने जैसा बना देते हैं, सुवर्णपुर आ जाएगा। और आप बुद्ध की शरण में आने के बाद गिरोगे नहीं जीवन में, उठोगे ही उठोगे, तो बलांगीर आ गया। और बुद्ध कोई भी माला वाला नहीं पहनते थे कंधे पे, तो कंधमाल ऐसे आप याद रख सकते हो। <coughs> और भी कर सकते हो, यहाँ नया गढ़ है, है ना, तो आप एकदम नए हो जाओगे, नए व्यक्ति बन जाओगे। तो इस तरह से आप चाहो तो थोड़े बहुत आसपास के डिस्ट्रिक्ट भी याद रख सकते हो। So this was the story, the technique जिससे कि आप ओडिशा के तीनों डिविजन्स और उनसे जुड़े हुए डिस्ट्रिक्ट याद रख सकते हो। Now one more thing I need to tell you, wait, कि जब आप डिवीजन डिमार्केट करना सीख जाओगे चीज़ें ईजी हो जाएंगी। तो देखिए डिवीजन डिमार्केट करना सीखो, यहाँ तो तीन कलर दिख रहे हैं, बाकी तो नहीं दिखेंगे, प्लेन मैप दिखेगा। तो ये फेस यहाँ से आपने शुरू किया, ये एक ही लेयर है ना, एक मतलब ये सबसे बाहर का, ये भी सबसे बाहर का डिस्ट्रिक्ट। यहाँ आते ही दो लेयर हो जाएंगी, यहाँ आते ही एक ये लेयर चल रही है, एक ये दूसरी लेयर चल रही है। तो आपको ये ध्यान रखना है, बस ये दो लेयर थिक होगा। बौद्ध तक पहुंच गए, बौद्ध तक पहुंचते ही चिलिका के पास से बाहर आ जाओ, ये आपका एक डिवीजन बन गया। समझ में आई? चिड़िया की जो फेस और गर्दन है ना, फेस और गर्दन का हिस्सा वो हमारा सेंटर डिवीजन हो गया, बस इतना ध्यान रखना है। तो चिड़िया का फेस और उसकी गर्दन और ये बिल्कुल आगे का हिस्सा ये हो गया सेंटर डिवीजन। अब चिड़िया का ये देखो एक पंख है, ये रहा पंख, ये आपका नॉर्थ डिवीजन हो गया। बस इसमें ध्यान रखना बौद्ध के ऊपर से जाना है, ये बौद्ध आपको आइडेंटिफाई हो जाएगा, बौद्ध डिस्ट्रिक्ट आ गई, इसके ऊपर से ले लो, सीधे सीधे पंख आ रहा है ये, ठीक है। और यहाँ तक नहीं जाना क्योंकि नुआपाड़ा साउथ डिवीजन में है, तो नुआपाड़ा को छोड़ दो, बस ये हो गया आपका साउथ डिवीजन, सिंपल। और बाकी सारा आपका, सॉरी ये सारा हो गया नॉर्थ डिवीजन और बाकी सारा आपका हो गया साउथ डिवीजन। ओके, तो डिवीजन मार्क करना सीख जाओगे तो आंसर करना ईजी होगा। सो, ये थी हमारी पूरी की पूरी स्टोरी। I really hope enjoy की होगी। एक क्विक रिविजन देते हैं, मैं बीच में बिल्कुल नहीं रुकूंगी, आप बिल्कुल फोकस होकर के सुन लीजिएगा और फिर आपका क्विक रिकॉल टेस्ट होगा। ऑलराइट, अब इसको जूम नहीं कर रहे हैं ताकि आप थोड़ा ओवरऑल व्यू भी देख सकें। चलिए कहानी शुरू होती है मयूर। मयूर की बीबी बाला का सॉन्ग सुनते ही भड़क जाती है, उसका पारा केंद्र में लाने के लिए पूरा जगत जगत पूरा का पूरा जुड़ जाता है, तब उसका पारा बीच में आता है। फिर हमने देखा ये भड़काने वाला गाना बज कहाँ रहा है, तो जहाज पे बज रहा था, उसको हमने कट किया, उसको खोदा तो देखा अंदर तो पूरा नया गढ़ बना हुआ है। फिर हमने देखा ये जहाज कहाँ से आया, ये डिवीजन खत्म हो गया है, अब हम दूसरे डिवीजन पे चल रहे हैं। फिर हमने देखा जहाज कहाँ से आया, तो एक कैनाल से आया। कैनाल अंगुली भर का था, उसमें से जाने के लिए लोग संभल के जाते थे या देव का नाम लेते हुए जाते थे। फिर हमने मयूर से पूछा, चलो ठीक है ये कहानी खत्म हो गई। फिर हमने मयूर से पूछा, अरे तुम पंख क्यों झाड़ रही हो, क्यों झाड़ रही हो? तो उसने बोला, और हमने बोला सुंदर नहीं लगोगी, तो she said झाड़ने से सुख मिलता है, बाहर बाहर के झाड़ रही हूँ और ये वैसे भी गिर रहे हैं, फिर स्वर्ण जैसे पंख आएंगे। ठीक है, फिर हम आ जाते हैं बौद्ध पे, ये बौद्ध हमने अलग से याद कर लिए। फिर चिलिका लेक से हमारी कहानी शुरू होती है। गंजा व्यक्ति गज पे बैठा है, कंधे पे माला डाली हुई है, काली हांडी ले रखी है। किसी ने कहा अरे भैया काली हांडी बैलेंस मत करो, हम राय दे रहे हैं घड़ा ले लो। नहीं साहब नहीं सुनी। फिर आसपास के लोग नवरंग फेंक रहे हैं, उससे कोरा बच के निकलना चाह रहा है। इस सब चक्कर में मकान पे जाके गिर गया और ये जो नव रंग है, नव से ही मिलता जुलता नुआपाड़ा यहाँ हो गया। And we are done with Odisha. बहुत सिंपल है, क्योंकि मैं समझा रही हूँ, मैं आपको विजुअलाइज करा रही हूँ, इसलिए इतना टाइम लग रहा है। खुद से किया होता तो दस पंद्रह मिनट का काम है। ओके चलिए, alright, so now is the time for your quick quick recall test. पर उससे पहले फटाफट मैं आपको डिवीजन डिमार्केट करना सिखा देती हूँ। देखो सबसे पहले ये रहा बौद्ध, मैंने आपको बीच में बोला था ये मार्क करना ध्यान रखिएगा। ये अगर आपने बौद्ध मार्क कर लिया, डिवीजन मार्क करना बहुत सिंपल हो जाएगा। ये मयूर का फेस है, मयूर की बीवी का ये रहा फेस। ओके, ये हमने साथ में लेना है क्योंकि जब आप इस तरह से बनाओगे ना, आप इस तरह से बना लो, देखो आपको कुछ नहीं करना, यहाँ से फेस लेते हुए इसको जोड़ देना है। अब ये इसमें आ रहा है तो इसको पूरा इसके अंडर में ले लीजिए, राइट।
तो यहाँ से आपने लिया, ये भी डिस्ट्रिक्ट इसमें कवर होगा और ये कट, कटक पहचान रहे हो, ये रहा कटक। कटक के ऊपर से जाते जाते बस बौद्ध से मिला देना है, फिर बौद्ध से यहाँ से लो और बाहर की तरफ आ जाओ। ये हो गया आपका सेंटर डिवीजन। ओके, सिंपल है। बौद्ध मार्क कर लो, ऊपर से आओ, ये single layer thick, single layer thick, यहाँ पे ये डबल लेयर थिक होगा बस, और बौद्ध से मिला के और इधर से बाहर आ जाइए। इस वाले ब्लैंक मैप में यहाँ पे चिलिका लेक मार्क्ड नहीं है, ये चिलिका लेक इमेजिन कर लीजिए। चलिए, अब ये तो हो गया सेंटर डिवीजन। अब हमको आना है नॉर्थ डिवीजन की तरफ, तो कैसे जाएं? यही बौद्ध है, बौद्ध के ऊपर ऊपर से लीजिए और ये नुआपाड़ा छोड़ देना है। ये बताया था मैंने, नुआपाड़ा छोड़ देना है, ये पूरा नॉर्थ डिवीजन हो गया और बचा हुआ ज़रा साउथ डिवीजन हो गया। तो ये एक बौद्ध अगर आपने पकड़ लिया तो आप तीनों डिवीजन मार्क करने जैसे हो जाएंगे, और तीनों डिवीजन मार्क हो गए तो अब आप स्टोरीज इजीली रिकॉल कर पाएंगे, अपने आंसर्स पे इजीली पहुंच पाएंगे। ठीक है, चलिए बताइएगा मलकानगिरी कहाँ पड़ता है, कौन से डिवीजन में? मलकानगिरी पहचान आ गया? नॉर्थ डिवीजन, सेंटर डिवीजन या south division? Malkangiri south division कहाँ जाता है? बिल्कुल नीचे, शाबाश, दिस इज मलकानगिरी। देखा, सुनते ही मलकानगिरी तक पहुंच गए, मकान पे गिरा था वो, वेरी गुड। चलिए अब मुझे बताइएगा कि नेक्स्ट आप मुझे बता दीजिए सुंदरगढ़ कहाँ पड़ता है? सुंदरगढ़, सुंदरगढ़ कौन से डिवीजन में पड़ता है? साउथ, नॉर्थ या सेंटर? सुंदरगढ़ क्यों झाड़ रहे हो, सुंदर सुंदर पंख हैं, ये रहा सुंदरगढ़, शाबाश, पहुंचे सुंदरगढ़ तक, ओके। तीसरा आप मुझे बताइए, बताइएगा कि खोरदा, खोरदा कहाँ पड़ता है, कौन से डिवीजन में पड़ता है, नॉर्थ, सेंटर या साउथ? खोरदा, खोरदा सेंटर में कहाँ पड़ता है? तो ये देखिए, ये था कटक, ये था कटक और कट करके हमने खोदा था, तो ये रहा थर्ड नंबर पे खोरदा। वेरी गुड, पहचान पा रहे हो? जैसे ही आपने खोरदा के बारे में कुछ पढ़ा आपके दिमाग में आ जाएगा अच्छा यहाँ पे था खोरदा, यहाँ से जुड़ी हुई बात हो रही है। ठीक है, अच्छा मुझे बताइए देवगढ़ कहाँ पर है? देवगढ़, देवगढ़ कौन से डिवीजन में पड़ेगा? देवगढ़ याद करो, याद करो, वेरी गुड, देवगढ़ ये रहा नॉर्थ डिवीजन के अंदर। कहाँ से हम गए थे कहानी में? ये हमारा क्या था, जाजपुर था। जाजपुर से हमने बोला था कि कैनाल के अंदर, ढह कैनाल में फंस गया था ये, और अंगुल जैसा कैनाल था और संभल करके जाते थे, है ना। दो चीजें हमने पढ़ी थी। ठीक है, चलो आखिरी सवाल पूछती हूँ, बताइएगा क्या बताएंगे? कालाहांडी, कालाहांडी कहाँ पर पड़ता है? इजीली बता दिया, वेरी गुड। अच्छा बताइए ए, बी या सी में से कालाहांडी कहाँ है? अपने आप बताइए, कमेंट नहीं लिखना है, खुद सोचिए। कालाहांडी इज ए, बी या सी में से कौन सा है? A is Kalahandi, this is Kalahandi. B क्या होगा? बी क्या होगा? कालाहांडी पे बैठने से पहले उसने कंधमाल पहनी थी, दिस इज कंधमाल। और सी क्या होगा? कालाहांडी की जगह क्या उसको ऑप्शन दिया गया था कि राजगढ़ा, वो रायगढ़ा, राय दी गई थी कि गढ़ा ले लो, तो दिस इज रायगढ़ा, ठीक है। मैं ओडिशा से बिलोंग नहीं करती हूँ, मुझे सारे डिस्ट्रिक्ट पढ़ने याद करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी अगर मुझे याद हैं तो आपको तो याद हो ही गए होंगे because you belong to that state. So ये तरीका है जिससे कि आप मुझे बताइएगा फाइव में से अपना स्कोर, या और पूछ लेते चलो टेन तक पूछ लेते हैं। बताइए ये सिक्स नंबर, सिक्स नंबर कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? मयूर की बीबी, हाँ पहला बी बाला, बाला से बालासौर हो जाएगा। ओके चलिए नेक्स्ट मुझे आप बताइएगा, थोड़ा सा डिफिकल्ट कोशिश करते हैं, पता नहीं अब आपके लिए डिफिकल्ट क्या रहेगा, सब आता है अब आपको। सेवन नंबर बताइए क्या है, सोचिए सेवन नंबर। ये चिलिका लेक थी, गंजा व्यक्ति किस पे बैठा था? गज पे, तो गजपति, शाबाश। नेक्स्ट हम पूछते हैं, चलिए बताइए बताइए बताइए, ये बता दीजिए एट नंबर, एट नंबर ये आपने किया ही था, नुआपाड़ा, नौ नौ से नवरंगपुर, शाबाश। चलो ऊपर से कुछ पूछते हैं, कुछ डिफिकल्ट कोशिश करें पूछने की। आ, ये आपका बौद्ध मार्क कर देते हैं। अच्छा चलिए बताइए ये कौन सा है? This is number nine, number nine, number nine. Deogarh आपने देखा था, उसके पास में कौन सा है? अच्छा ये तो मैंने पहले ही बता दिया, ये क्यों पूछ रहे हैं, रुको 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 रुको, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ये वाला बताइए। चलिए नाइन नंबर, नाइन नंबर बताइए जल्दी से। नाइन नंबर, जो मयूर है उसकी बी बी की कहानी है ये, और जो भड़कती थी वो क्यों भड़कती थी, ये वो आंसर है। क्यों भड़कती थी वो, किस पे शोर मच रहा था? वेरी गुड, जाजपुर, जाजपुर हो गया। और आखिरी आप मुझे बताएंगे, चलिए आखिरी आप मुझे ये वाला बता दीजिए, टेन नंबर, टेन नंबर शेप से पहचान गए, Cuttack. So I really hope आप इन दस में से नहीं नहीं करते हुए भी पाँच छः का आंसर कर पाए होगे। अगर पहली बार स्टोरी सुनने मैप देखने से अगर आप फिफ्टी सिक्सटी परसेंट तक पहुंच गए हो, दैट्स अ कमेंडेबल स्कोर। मेरी एक्सपेक्टेशन ऑफ कोर्स आपसे बहुत ज़्यादा है। आ, आप कितना पहुंचे कितना नहीं पहुंचे मुझे कमेंट करके अपना स्कोर ज़रूर बताएंगे। And this is all for today. ये तरीका आज मैंने ओडिशा मैप पे आपको बताया, इसी तरह से आप बहुत सारे और मैप प्रैक्टिस कर सकते हैं खुद से अपने लेवल पे और अपनी स्टडीज़ को इंटरेस्टिंग और ईजी बना सकते हैं। I always say learn like a genius, right? सिर्फ हार्ड वर्क ही नहीं, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क भी ज़रूरी होता है to catch up the pace, because सब पढ़ रहे हैं, सब मेहनत कर रहे हैं। आपने क्या वो एक्स फैक्टर डाला जिससे आप टाइम सेव कर सकते हो, एफर्ट सेव कर सकते हो, ताकि ये बचा हुआ टाइम आप दूसरी चीज़ों को तैयार करने में लगा सको। यही स्मार्टनेस है, राइट? शॉर्टकट नहीं है ये, ये शॉर्टकट नहीं है, स्मार्टनेस है। हार्डवर्क तो इसमें भी करना पड़ता है, इसमें आपको क्रिएटिविटी डालनी पड़ती है। सो ये थी आज की क्लास, मिलते हैं और इंटरेस्टिंग क्लासेस के साथ। तब तक take very good care of yourself, bye bye.